हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो दोस्तों आज मैं एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, ठीक है। इस क्वेश्चन की बहुत सारा डिमांड आ रही थी, तो इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। आप बस video को अंत तक और ध्यान से देखिए, ठीक है। तो मैं सबसे पहले एक circle का फिगर बनाता हूँ। जैसे ये हमारे पास एक circle है, ठीक है, और हम मान लेते हैं कि ये circle का हमारा सेंटर है और ये इसका रेडियस है, ठीक है। तो हम यहाँ पर अपनी तरफ से मान लेते हैं कि circle का जो रेडियस है वो स्मॉल आर है। circle का रेडियस कितना है? स्मॉल आर है, ठीक है। और उसके बाद आपको दो चीज और बताता, बता देता हूं। देखो, circle में perimeter के बजाय सरकमफ्रेंस होता है, यानी कि perimeter और सरकमफ्रेंस एक ही बात है। तो सरकमफ्रेंस का फार्मूला होता है या perimeter का फार्मूला होता है टू पाई आर. ये रेडियस के फॉर्म में होगा, अगर डी के फॉर्म में रखना होगा तो हम रखेंगे पाई डी। क्या रखेंगे? पाई डी। तो यहाँ पे तो रेडियस की बात किया है, तो इसलिए हमें पाई डी रखने की जरूरत नहीं है। और हम यहाँ पर सिंपली क्या बताएंगे कि जो perimeter है वो टू पाई आर है, ठीक है। सरकमफ्रेंस और perimeter एक ही बात हुई, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि perimeter जो है वो टू पाई आर हो जाएगा circle का। area का फार्मूला भी मैं बता देता हूं कि area का फार्मूला क्या होता है। देखो, circle के area का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर इनके कहने का मतलब यह है कि जो वैल्यू आएगा न्यूमेरिकल वैल्यू perimeter की और area की वो बराबर। यहाँ पर आ, हमने ये माना कि एक circle है जिसका रेडियस स्मॉल आर है, और यहीं से हम शुरू करेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। Answer, let a circle has radius small r, ठीक है। circle का रेडियस कितना होगा? Small r. Then perimeter of a circle, perimeter of circle is equal to two pi r. देखो आर के टर्म में उसका perimeter कितना होगा? टू पाई आर, ठीक है। And area of circle is equal to pi r square. तो ये तो हमारा हो गया perimeter और ये हमारा हो गया area. According to conditions, according to conditions perimeter of circle Perimeter of circle is equal to area of circle, area of circle, ठीक है। कंडीशन क्या दिया है क्वेश्चन में? कंडीशन क्वेश्चन में दिया हुआ है कि perimeter of circle इक्वल है area of circle के। यहाँ पे ध्यान से देखो, बोला है कि perimeter and area of a circle are numerically equal. कैसे हैं? इक्वल हैं, इसीलिए ये दोनों क्या हो जाएंगे? इक्वल हो जाएंगे। और यहाँ से हम perimeter की वैल्यू यहाँ पे रख देंगे टू पाई आर, और यहाँ से हम area की वैल्यू यहाँ पे रख देंगे पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अभी एक चीज आप समझिए, यहाँ पे देखो आर स्क्वायर है ना, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो टू पाई आर पाई इंटू, देखो आर स्क्वायर को जैसे एक्स स्क्वायर होता था तो उसको हम ऐसे ब्रेक कर सकते थे एक्स इंटू एक्स, तो यहाँ पर लिखेंगे आर इंटू आर, क्या लिखेंगे? आर इंटू आर। तो इस वाले आर का मान लीजिए हमको वैल्यू फाइंड करना है, तो ये दोनों इधर भेजेंगे, तो ये इंटू में है, इधर आकर डिवाइड में आएंगे, यानी कि आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू पाई आर, और ये आ जाएगा पाई आर, ठीक है। अब ये जो पाई आर है, पाई आर है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा कितना? ये मैं फिर से लिख दे रहा हूं, ठीक है। बचेगा आपके पास, देखो यहां पर आर है, आर को हम पहले लिख दे रहे हैं, और यहां पर बचेगा सिर्फ टू, कितना बचेगा? सिर्फ टू। तो आर की वैल्यू आएगी टू यूनिट, कितना आएगा? टू यूनिट। अभी देखो जैसे सेंटीमीटर होता या किलोमीटर होता या रेडियस होता, तो यहाँ यूनिट के प्लेस पे हम रखते सेंटीमीटर किलोमीटर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कोई यूनिट नहीं दिया है, तो हम केवल यूनिट लिखेंगे। क्या लिखेंगे? केवल यूनिट लिखेंगे। तो आर की वैल्यू कितनी आएगी? टू यूनिट आएगी, ठीक है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ये एक्स्ट्रा चीजें मैं हटा देता हूं। एक बार आप video को या तो राइट कर लीजिए क्वेश्चन आंसर को, या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो उम्मीद करता हूं इस video में आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर ये video आपको जरा भी पसंद आया है तो आप video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। इसी प्रकार के videos हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे और मिलते हैं हम आपसे अगले video में। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।